हाई गाईज हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में बताया था कि हम आटोमेटिक ली टेबल आफ कंटेंट कैसे क्रेट कर सकते हैं यदि आपने हमारे यह वीडियो अभी तक भी नहीं देखा है तो आप इसको देख सकते हैं और देखने के बाद आपको भी एफ फील होगा कि है कितना असान था इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा चलिए हमने टेबल आफ कंटेंट तो बना लिया और हम यहां किसी भी पॉइंट पर क्लिक करके इस पॉइंट के डेस्टिनेशन पर पहुच भी जाएंगे लेकिन सब्पोस कि यह फ लेकिन वीडियो को पूरा दिखिएगा ताकि पूरा प्रॉसीजर आपको अच्छी से समझ में आए और हां येदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले चैलिए शुरू करते हैं सबसे पहले हमें जहां कहीं पर भी जम करना है हम उस लो कोई भी नाम देना है तो मैंने टाइप किया है टेबल ओफ कंटेंट लेकिन ध्यान रहे यहां पर स्पेस नहीं आता है इसलिए यहां पर आपको अंडर स्कोर का यूज करना होगा स्पेस की जगह पे दैन उसके बाद में हम इसे एड कर देंगे अब मुझे बॉटम से एक option दिखाई देगा link और hyperlink इस पर आपको click करना है आपको यहां पर एक option मिलेगा place in this document जैसा कि आप देख रहे हैं हमने एक bookmark लगाया था table of content वो यहां पर available है यहां पर हमें दिखाई दे रहा है तो हमें इस table of content को ही select करना है then okay यह है देखिए back to index hyperlink हो गया अब हम इस पर click करेंगे और हम पॉस्ट करें है table of content पे इस तरीके से हम same document file में easily reference दे सकते हैं और यह दी file बड़ी भी है तो भी हम आसानी से related topic पर पहुत चकते हैं इससे हमें word पर काम करना और भी easy हो जाएगा और हमें matter को scroll करके ढूनना नहीं पड़ेगा तो है ना यह कित नासान तो I hope you like this video please like and share and don't forget to subscribe thanks for watching